दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अभिनेता Akshay Kumar और Ajay devgan की साल 2007 में रिलीज़ हुई फिल्मों के बारे में, और साथ ही साथ हम जानेंगे इन सभी फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, और साथ ही साथ आपको बताएंगे कि साल 2007 में Akshay Kumar या Ajay devgan कौन रहा था बॉलीवुड बॉक्स ऑफिस पर आगे। तो आप बने रहिएगा इस वीडियो के साथ। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, आज का जो वीडियो है वो हमें रिक्वेस्ट किया है पीयूष मीना जी ने। पीयूष मीना जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमसे Akshay Kumar और Ajay devgan की साल 2007 की फिल्मों के बारे में पूछा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं Akshay Kumar के बारे में। तो दोस्तों अगर बात करें सबसे पहले बॉलीवुड के खिलाड़ी Akshay Kumar की, तो Akshay Kumar ने साल 2007 में टोटल चार फिल्में की थी, जिसमें Akshay Kumar की welcome, भूल भुलैया, Hay beby और नमस्ते लंदन जैसी शानदार फिल्में शामिल थी। और 2007 Akshay Kumar के लिए एक बेस्ट सालों में से एक था। जहां दोस्तों आपको बताता चलूं कि Akshay Kumar ने साल 2007 में चार फिल्में की थी और इन चारों फिल्मों ने धूम मचा दी थी, जमकर तहलका मचाया था। बेस्ट सालों में से एक था Akshay Kumar के लिए साल। और अगर बात करें इन चारों फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, तो इन चारों फिल्मों ने लगभग 204 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था, जिसमें Akshay Kumar की नमस्ते लंदन सेमी हिट साबित हुई थी और इस फिल्म ने सैंतीस करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। बेबी हिट है बेबी हिट हुई थी और इस फिल्म ने सैंतालीस करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। और भूल भुलैया भी हिट साबित हुई थी और इस फिल्म ने उनचास करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। और welcome ने तो धमाल मचा दिया था। Welcome दोस्तों मुझे भी जब भी टीवी पे आती है या जब दिल करता है मोबाइल पे देखने का या कहीं भी welcome film का मुझे एक सीन नज़र आता है तो मैं रोक देता हूँ बिल्कुल कि बस फिल्म यही चलेगी। अब मुझे भी बहुत ज़्यादा पसंद है welcome film और welcome film blockbuster हुई थी और इस फिल्म ने लगभग इकहत्तर करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। तो दोस्तों अगर बात करें Ajay devgan की, तो साल 2007 Ajay devgan के लिए बहुत ही बेकार रहा था। आपको बताते चले कि साल 2007 में Ajay devgan ने सिर्फ दो फिल्मों में काम किया था, जिसमें राम गोपाल वर्मा की आग और कैश जैसी फ्लॉप फिल्में शामिल थी। और इन दोनों ही फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर कोई कमाल नहीं दिखाया था। हालांकि कैश फ्लॉप हुई थी और इस फिल्म ने 18 करोड़ रुपए कमाए थे और राम गोपाल वर्मा की आग डिसास्टर हुई थी और इस फिल्म ने 7 करोड़ रुपए कमाए थे। और कुल मिलाकर इन दोनों फिल्मों ने लगभग 25 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। तो दोस्तों इस तरह से पता चलता है कि साल 2007 बॉलीवुड के खिलाड़ी Akshay Kumar के नाम रहा था। और आपको साथ में ये भी बताता चलूँ कि साल 2007 में Akshay Kumar को किसी भी अभिनेता ने टक्कर नहीं दी। शाहरुख खान के ये सॉरी Akshay Kumar के बाद शाहरुख खान का नाम आता है। शाहरुख खान ने साल 2007 में ओम शांति ओम और चक दे इंडिया जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्में की थी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.